Hello students, welcome to my YouTube channel CHEMISTRY BUZZz. Myself Ashish Bhaskar, senior chemistry faculty of Chati group of institution. बच्चों आज हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा स्टडी करने वाले हैं BORON FAMILY को लेके। तो यहाँ बच्चों हमारे पास जो हैलाइड्स गिवन है आपका, first one is that is the B F three, next is B C L three, P B R three, B I three. ठीक है, हम लोग जो बैक बॉन्डिंग के बारे में प्रीवियस लेक्चर के अंदर काफ़ी अच्छे से स्टडी कर चुके हैं। अभी यहाँ से एक पॉइंट ये आता है कि, अ, बैक बॉन्डिंग, अ, कहाँ पे मैक्सिमम हो रही है, कहाँ पे बैक बॉन्डिंग आपकी पॉसिबल नहीं होती है। ठीक है, तो ध्यान दो बेटा, ये जो बोरॉन है बेटा आप चेक करो बेटा, ये रहा बोरॉन, ये आपका फ्लोरीन। ठीक है, नेक्स्ट बेटा यहाँ पे आपका देखो बी सी एल थ्री की बात करते हैं, समझना ध्यान से, बी सी एल थ्री की बात करते हैं, ये बोरॉन रहा बेटा, क्लोरीन आपका बिगर साइज का हो गया। Now comes to B B R three, boron तो उतने साइज का है बट ब्रोमीन आपका इंक्रीज कर रहा है। Now comes to B I three, तो बोरॉन तो स्मॉल साइज का है बट आयोडीन बच्चों काफ़ी बिगर साइज का हो चुका है। तो आप मुझे को देख के बताओ यहाँ पे कहाँ पे प्रॉपर ओवरलैपिंग हो रही है, चेक करके बताओ कहाँ पे प्रॉपर ओवरलैपिंग ऑर्बिटल्स के बीच में हो सकती है। तो आपका आंसर ये हो गया, सबको पता है कि दो जो सिमिलर साइज के हैं, जैसे हम एग्जांपल देते हैं, आ, विराट कोहली अनुष्का शर्मा, तो उनकी प्रॉपर आपकी ओवरलैपिंग क्यों हो पा रही है, क्योंकि बच्चों वो प्रॉपर आपकी सेम साइज के हैं। ठीक है, तो ये एक सिंपल एग्जांपल है, ठीक है, आप इसको उसी तरीके से समझो। तो यहाँ पे आपका देखो इस लास्ट मॉलिक्यूल्स लास्ट के यहाँ पे ऑर्बिटल्स में देखो बच्चों ओवरलैपिंग आपकी नहीं हो सकती है। ठीक है, यहाँ भी प्रॉब्लम करेगी, यहाँ भी प्रॉब्लम करेगी, यहाँ पे बेटा इफेक्टिव हो जाएगी, जैसे मैंने बताया था, तो लिखा भी है क्यों बेटा, रीजन भी समझो। दूसरा रीजन क्या है कि भाई बोरॉन जो है बेटा वो आपके टू पी को रिप्रेजेंट करेगा। अब इसके सामने बच्चों का टू पी आएगा तो, तो ओवरलैपिंग कर जाएगा प्रॉपर, कोई डाउट ही नहीं होगा, बिल्कुल इफेक्टिव कर जाएगा, गुड ओवरलैपिंग हो जाएगी। लेकिन टू पी के सामने अगर थ्री पी आ गया तो क्या ओवरलैपिंग करेगा भाई, एनर्जी डिफरेंट होगी ना, लेस मतलब मॉडरेट ओवरलैपिंग। अगर टू पी के सामने अगर बच्चों फोर पी आएगा, फोर पी का मतलब बच्चों क्या है आपका ब्रोमीन नहीं होगा, एनर्जी डिफरेंट। ठीक है, नेक्स्ट बताओ टू पी के सामने अगर फाइव पी आए तो, तो बेटा कोई भी पॉसिबिलिटी, कोई चांस नहीं है, तो हो ही नहीं सकता है, मतलब बहुत ही पुअर ओवरलैपिंग हो जाएगी। तो इसलिए बच्चों देखो टू पी के साथ two P good overlapping, two P के साथ three P moderate overlapping, two P के साथ फोर पी पुअर ओवरलैपिंग और टू पी के साथ फाइव पी, तो यहाँ तो बच्चों ओवरलैपिंग पुअर का मतलब नहीं बेटा, यहाँ पे पॉसिबल होता ही नहीं है। आप ऐसे इसको समझ सकते हो। क्या आपको बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे मैं एक पॉइंट को रिलेट करता हूँ क्या कि अगर आपके हेलोजन्स का भी साइज इंक्रीज कर रहा है, सिंपल समझना बच्चों, अगर आपके हेलोजन का साइज इंक्रीज कर रहा है तो क्या आपका यहाँ पे जो बैक बॉन्डिंग टेंडेंसी है, मतलब जो आपके लोन पेयर्स देने की टेंडेंसी हेलोजन्स की, वो आपकी इंक्रीज करेगी? तो आपका आंसर होगा बेटा नहीं करने वाली है। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ऑर्बिटल्स के बीच में जो ओवरलैपिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है भाई, है ना, वो आपका पॉसिबल नहीं होता दिख रहा है। इसका मतलब यहाँ पे जो इफेक्टिव ओवरलैपिंग होगी बच्चों वो आपके बी एफ थ्री में होगी और इस तरीके से ऑर्डर आपका फॉलो किया जाएगा। आपको बात समझ में बेटा? तो बी एफ थ्री में प्रॉपर और मैक्सिमम होगा, बी आई थ्री के अंदर आपका प्रॉपर ओवरलैपिंग देखने को नहीं मिलने वाला है। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो।
बच्चों आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको स्ट्रक्चर में ड्रॉ करके आपको दिखाए हुए हैं, ठीक है। देखो बच्चों ये बोरॉन के पास बच्चों वेकेंट ऑर्बिटल आपको दिख रहा है, ठीक है। फ्लोरीन का जो बच्चों लोन पेयर है वो आपका ट्रेवल करेगा इस डायरेक्शन में जहाँ वेकेंट ऑर्बिटल है। तो यहाँ पे देखो बच्चों ये आपकी जो ओवरलैपिंग दिख रही है ना, मैंने बताया लेटरल ओवरलैपिंग, तो ये आपका फॉर्म हुआ कि नहीं हुआ, प्रॉपर आपको दिख रहा है। ओके, इफेक्टिव होगा। इफेक्टिव होने के पीछे रीजन ही बच्चों बहुत ही सिंपल से कि बेटा यहाँ पे आपके जो ऑर्बिटल्स हैं बच्चों वो कैसे हैं, आपके सेम ऑर्बिटल्स इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट हो रहा है। But in case of chlorine तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम होने वाली है, ठीक है। क्यों भाई, ये तो आपका बोरॉन तो बेटा पता है आपको इस सर सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है, लेकिन क्लोरीन बच्चों वो तो आपके थर्ड पीरियड का एलिमेंट है। तो फिर यहाँ पे दिक्कत आपको आने वाली है, तो यहाँ पे प्रॉपर इफेक्टिव नहीं होगा, होगा तो बट इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है। तो लिखा है बेटा moderate amount of overlapping is there, back bonding आपको मिलेगी बट मॉडरेट अमाउंट होगा, इफेक्टिव नहीं होगा, ठीक है। करने वाले हैं, ध्यान देना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ बच्चों बात करेंगे हम लोग बोरॉन के बारे में बात कर चुके हैं। Now comes to A L F three, A L C L three, A L B R और ए एल आई थ्री, ठीक है। यहाँ बेटा बात समझनी है कि लिखा है मैंने aluminium halide do not form back bonding, back bonding form नहीं करते हैं, ठीक है। क्यों? Because size of aluminium is bigger than boron, as size increases overlapping decreases, ठीक है। If overlapping is poor then back bonding not possible, ठीक है। तो बैक बॉन्डिंग आपको नहीं होगी। जब बैक बॉन्डिंग नहीं होगी तो किसी भी मॉलिक्यूल्स को अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करना ही है, तो बेटा सेकंड ऑप्शन बचता है उसके पास DIMERIZATION। जब पहला ऑप्शन काम नहीं करता है ना तो सेकंड ऑप्शन पर आप लोग ट्रेवल करते हैं, वही पॉइंट इनके सामने है। लेकिन ध्यान देना कि आपका जो ए एल एफ थ्री है, ए एल एफ थ्री के बारे में बात करते हैं तो ए एल एफ थ्री बच्चों दोनों फॉर्म करता है। अगर मैं बताऊं तो बैक बॉन्डिंग इफेक्टिव नहीं करेगा। इफेक्टिव क्यों नहीं करेगा? क्योंकि आपको पता है कि जो फ्लोरीन है बच्चों वो आपका बेटा क्या डिफाइन करेगा, टू पी, ठीक है। और एल्यूमिनियम की बात करेंगे तो ये बच्चों आपके थर्ड पीरियड के अंदर डिफाइन होगा, ये सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, थर्ड पीरियड का एलिमेंट है। तो मुझे बताओ क्या बेटा यहाँ पे मूवमेंट हो सकता है आपके इलेक्ट्रॉन्स का? आसानी से नहीं होगा बट हो जाएगा, ठीक है। ये तो आपको समझ में आता है। तो बैक बॉन्डिंग आपके ये करता है लेकिन बहुत ही लेस अमाउंट में करता है, बहुत अधिक नहीं करेगा। लेकिन आपको अगर बुक्स में अगर लिखा मिलेगा तो भाई B A L F three आपका बैक बॉन्डिंग करता ही नहीं है, लेकिन बेटा करता है, है ना, ऐसे नहीं, लेकिन लेस अमाउंट में होगा, इफेक्टिव नहीं होगा, इसलिए वहाँ पे बेटा लेस बोल दिया गया है, वहाँ पे आपको नहीं बोला गया, ये आपको समझना चाहिए, ठीक है। और रीजन बच्चों आपको समझ में आना चाहिए, ये भी रीजन आपको दिया जाता है कि आपका जो देखो दो रीजन है कि अगर आप पीरियड को देखते हो तो ओवरलैप में आपको दिख, आपको दिखेगी, है ना, बैक बॉन्डिंग आपको दिखेगी, लेकिन जब साइज पे जाते हो तो साइज बोलते हैं कि भाई साइज बड़ा हो गया है, कि भाई ये आपका बोरॉन है ना, ये आपका एल्यूमिनियम, तो भाई साइज बड़ा कि नहीं बड़ा, इसका साइज इतना था, इतना बड़ा, इसका साइज बढ़ चुका है, तो साइज बड़ा होने से यहाँ पे ओवरलैपिंग नहीं हो पाती है, ये भी इसका रीजन है। दोनों आपके इफेक्टिव रीजन है, लेकिन ध्यान देना है कि क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे गए, ऑप्शंस किस तरीके से, लैंग्वेज क्या है क्वेश्चंस की, उस पर फोकस करना। तो ये बैक बॉन्डिंग करता है बट इफेक्टिव नहीं करता है, सबको समझ में आना चाहिए, ठीक है। लेकिन जो नीचे के तीन है बच्चों कौन कौन से, A L C L three, A L B R three और ए एल आई थ्री, इनके पास कोई चांस नहीं है, ये बिल्कुल भी आपकी बेटा बैक बॉन्डिंग कभी भी नहीं करेंगे। तो दूसरा चांस है कि भाई DIMERIZATION, इसलिए बच्चों ये करते हैं DIMERIZATION, और DIMERIZATION को बेटा फॉलो बिल्कुल करते हैं। और DIMERIZATION फॉलो करने के साथ फिर बच्चों यहाँ पे मॉलिक्यूल्स आपके फॉर्म करते हैं, अपनी स्टेबिलिटी को डिफाइन कर पाते हैं। क्या आपको बात समझ में आ रही है? तो मैं लिख सकता हूँ कि अगर आपका साइज इंक्रीज होगा बेटा ऑर्बिटल्स का, एटम का, तो आपका वहाँ पे जो ओवरलैपिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो आपका डिक्रीज होता जाएगा, ठीक है। लेकिन ए एल एफ थ्री को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बात समझ में आ गई सबको? अब चलते हैं बच्चों हम लोग यहाँ पे DIMERIZATION किस तरीके से होगा। डाई का मतलब टू बेटा, मर्ज का मतलब यूनिट, टू यूनिट्स किस तरीके से कंबाइन होंगे, कौन सा बॉन्ड होने वाला है, समझते हैं उस पॉइंट को। ओके, नेक्स्ट पॉइंट को बच्चों हम लोग समझते हैं। मैंने यहाँ पे डिस्कस किया बच्चों A L F three do not form dimer, rest other form dimers, ठीक है। ये सबके सब आपके डाइमर्स फॉर्म करेंगे, लेकिन ये डाइमर फॉर्म नहीं करते, मैंने बोला था, ठीक है। उसको समझते हैं हम ऐसे कैसे मान लें, मतलब इसका आपको क्वेश्चन मार्क का आंसर देना है तो कैसे ध्यान देना। आपको पता है कि जो फ्लोरीन है बच्चों पीरियोडिक टेबल के अंदर इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो बच्चों कैसी है, सबसे हाईएस्ट है, आपको पता है, ठीक है, मतलब अट्रैक्टिव पावर है, ठीक है, सबसे मैक्सिमम है। तो जरा मैं इसको बना के देखता हूँ एक बार, ठीक है। ये आपका एल्यूमिनियम, ठीक है, now this is fluorine, fluorine and this is a fluorine, ठीक है। मैं डाइमर्स बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, समझना, और आपको समझ में आ जाएगा। ये आपका एल्यूमिनियम, इसकी तरफ बेटा मैं मूव करूँगा तो आपका fluorine, fluorine, now this is fluorine. सब लोग ध्यान से समझना है इसको, ठीक है, समझ में आपको एक बार में ही आ जाएगा, ठीक है। देखो तो बच्चों यहाँ पे क्या होने वाला है कि इसके पास बच्चों क्या है, एल्यूमिनियम के पास वेकेंट ऑर्बिटल और इसके पास भी वेकेंट ऑर्बिटल, और ये जो फ्लोरीन है बच्चों इसके पास क्या है, वन टू एंड आपका थ्री लोन पेयर, इसके पास भी बच्चों one two now this is three, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे आपके थ्री थ्री लोन पेयर्स आपके प्रेजेंट होंगे। अब समझने वाला पॉइंट ये है कि यह, क्या ये फ्लोरीन अपने लोन पेयर्स को यहाँ पे मूव कराएगा, क्या ये फ्लोरीन अपने लोन पेयर्स को यहाँ पे मूव कराएगा वेकेंट ऑर्बिटल्स की तरफ, ठीक है। ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों बहुत हाई है, तो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ये बेटा अपने लोन पेयर्स को बिल्कुल भी फ्लोरीन बेटा इस वेकेंट ऑर्बिटल्स की तरफ बिल्कुल भी ट्रेवल नहीं करने देगा, अपने लोन पेयर्स को नहीं देना चाहेगा। जब लोन पेयर्स को देना ही नहीं चाह रहा है वो, तो भाई किस तरीके से जाएगा, नहीं जाने वाला है। तो फिर ये जो आपको अगर मैं यहाँ पे लिखूं इस तरीके से, इन दोनों को मिक्स करके A L two F six, कई मॉलिक्यूल्स पॉसिबल होता है, आपने कभी पढ़ा भी नहीं होगा। तो ये मॉलिक्यूल्स आपका पॉसिबल इसीलिए नहीं होता है क्योंकि बच्चों actually this is dimer form of A L F three, Dimer form of A L F three. तो ये पॉसिबल क्यों नहीं हुआ है? आंसर बच्चों एक है आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने की वजह से आपका जो फ्लोरीन है वो अपने लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को किसी को शेयर नहीं करेगा। जब शेयर ही नहीं करेगा तो आपका जो ए एल एफ थ्री वो डायमर फॉर्म ना करके बच्चों क्या करता है, वो आपका बैक बॉन्डिंग नेचर को ही शो कर लेता है, बैक बॉन्डिंग टेंडेंसी को शो करता है और बच्चों ऑक्टेट रूल फॉलो कर लेता है और स्टेबल हो जाता है। लेकिन बाकी के साथ ऐसा नहीं होने वाला है, है ना। तो बेटा आपको पता है कि electronegative sequence fluorine, oxygen, nitrogen, ठीक है। आपका सेकंड बेटा आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट आपका ऑक्सीजन रहता है, टेबल नाइट्रोजन। तो ये क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन है, ये अपने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कॉन्सेप्ट को बहुत मतलब हाईएस्ट, अ, प्रायोरिटी में शो नहीं कर पाएँगे, ठीक है। जिसकी वजह से ये क्या करते हैं, जैसे A L C L three पढ़ा होगा आपने, इसका डायमर फॉर्म पढ़ा होगा A L two C L six, बिल्कुल पढ़ा होगा आपने, ठीक है। तो डायमर फॉर्म करके स्टेबल होते हैं, बाकी ये आपका स्टेबल नहीं होने वाला है इस तरीके से। समझ में आ गया होगा, ओके। वाले हैं A L C L three, तो ए एल सी एल थ्री बच्चों बैक बॉन्डिंग तो इसकी फिनिश हो चुकी है, ये तो नहीं करने वाला है। तो बच्चों ये करेगा आपका DIMERIZATION, ठीक है। तो जो DIMERIZATION कॉन्सेप्ट है वो इसके पास कैसे होता है देखो ध्यान से बेटा। ए एल सी एल थ्री को अगर आप यहाँ फोकस कर पा रहे होगे बेटा, BORON FAMILY का एलिमेंट है आपका एल्यूमिनियम, तो इसके पास भी बच्चों प्रेजेंट होंगे आपके थ्री बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। तो बच्चों आसानी से तीन सिग्मा बॉन्ड फॉर्म कर लेगा। चेक करो बच्चों, वन टू थ्री, है ना, और यहाँ से थ्री क्लोरीन आपके अटैच हो चुके हैं। अभी इसके पास टोटल बच्चों इलेक्ट्रॉन्स कितने मॉलिक्यूल्स के पास, एल्यूमिनियम को हम रिलेट कर रहे हैं, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एल्यूमिनियम। तो one two three four five six, भाई तीन ही तो बॉन्ड पेयर है ना, तीन सिग्मा बॉन्ड आपको दिख रहे हैं ना, तो कितने, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। मॉलिक्यूल कैसा, डेफिशिएंट। अगर डेफिशिएंट मॉलिक्यूल्स है इसका मतलब ये लिविस एसिड हो गया, है ना, तो लिविस एसिड के तरीके से काम करेगा। अभी चाहिए क्या बेटा इसको, सिक्स तो थे इसके पास, दो और इसे कहीं से मिल जाए तो कितने हो जाएँगे, एट। बिल्कुल सही, आपका मॉलिक्यूल स्टेबल। लेकिन ध्यान ये भी दो कि ये कभी भी बैक बॉन्डिंग करेगा नहीं। जब बैक बॉन्डिंग नहीं करेगा तो बेटा करेगा DIMERIZATION। और DIMERIZATION करने के लिए देख सकते हो बच्चों यहाँ पे क्या सीन होने वाला है। अगर मैं यहाँ पे आपको मैं रिलेट कर पाऊँ तो बच्चों सीन कुछ ऐसा होता है कि आप यहाँ देखो, मैं नीचे बना के दिखाता हूँ आपको, ये एल्यूमिनियम रहा, एक क्लोरीन, दो क्लोरीन और थर्ड बच्चों यहाँ पे एक एल्यूमिनियम, यहाँ पे क्लोरीन, क्लोरीन एंड क्लोरीन। यहाँ वेकेंट ऑर्बिटल देखना पड़ेगा, ठीक है। एल्यूमिनियम के पास बेटा वेकेंट ऑर्बिटल यहाँ पे है, इसके पास भी वेकेंट ऑर्बिटल है। तो सीन क्या होगा कि भाई ये जो क्लोरीन है इसके पास जो लोन पेयर्स आपके प्रेजेंट हैं ये आसानी से यहाँ पे इसे मूव करा देगा। और इसकी बात करोगे तो यहाँ पे आपको वन टू और आपको ये थ्री, तो ये यहाँ से मूव करा देगा। समझ में आ रहा है बच्चों? तो ये जो मूवमेंट हो रहा है इलेक्ट्रॉन्स का, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट हो रहा है, वो मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया। देखो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स आपके यहाँ से इधर ट्रेवल किए कि नहीं किए हैं, इसके पास वेकेंट घर था, ऐसे समझो, ठीक है, कमरा था इसका खाली था।
इसके पास बेटा यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन्स आपके इधर से इधर ट्रेवल किए हैं, क्यों? इसके पास खाली कमरा था। बात समझ में आ रही है बच्चों? तो ये मॉलिक्यूल्स यहाँ पे आपका फॉर्म हो चुका है इस तरीके से। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट ये निकल के आता है, जो एक क्वेश्चन मैं बताऊँ कि यहाँ पे एल्यूमिनियम का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा जब आपके मॉलिक्यूल फॉर्म हो जाएगा डाइमर फॉर्म, तो आंसर होगा बच्चों S P three, S P three hybridization. अगर आप यहाँ चेक करोगे तो कितना, एक दो तीन, तीन बॉन्ड दिख रहे हैं ना, तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। यहाँ पे एस पी थ्री हो गया, मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी बढ़ती जा रही है, मॉलिक्यूल स्टेबल हो चुका है। मॉलिक्यूल स्टेबल होने के पीछे रीजन क्या है बच्चों कि सबके पास कितने हैं आपके एट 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 का मतलब ऑक्टेट आपका कंप्लीट हो चुका है, मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी बढ़ चुकी है, हाइब्रिडाइजेशन is S P three, ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पे बात करते हैं कि आपकी बॉन्ड लेंथ के बारे में, ठीक है। तो जैसे बच्चों मान लो बेटा ये आपका एल्यूमिनियम है फर्स्ट, ये आपका ये सेकंड है, इसका ये क्लोरीन इस तरीके से मैंने बेटा नंबरिंग करके यहाँ पे डिफाइन कर दिया है, देख सकते हो। ये आपका यहाँ से, आ, वन टू आपके aluminium, three four five six seven eight, ठीक है, यहाँ पे क्लोरीन मैंने बना दिया है। अभी क्वेश्चन ये है बेटा मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि यहाँ पे आपकी ये बाई बॉन्ड लेंथ है, ये बॉन्ड लेंथ आपकी यहाँ पे बाई बॉन्ड लेंथ है, ये भी आपकी बेटा बाई बॉन्ड लेंथ है, और यहाँ से ये भी आपकी बाई बॉन्ड लेंथ है, ठीक है। और ये जो आपको ये बाहर दिख रहे हैं ना फाइव सिक्स सेवन एट, इनकी बॉन्ड लेंथ मान लेते हैं बेटा सपोज हम लोग एक्स, सबकी एक्स बॉन्ड है। तो क्वेश्चन ये है कि ये मॉलिक्यूल जब फॉर्म हो चुका है, dimerization हो चुका है, तो बॉन्ड लेंथ किसकी अधिक, एक्स या बाई की। तो ध्यान देना बच्चों, जो थर्ड नंबर और फोर्थ नंबर के अगर मैं आपको डिफरेंट कलर से मैं आइडेंटिफाई करा, करा पाऊँ तो आपको समझ में आ पाएगा कि जो थर्ड और फोर्थ नंबर के जो क्लोरीन है ये दोनों, ये बच्चों क्या होंगे, आउट ऑफ द प्लेन, मतलब एक नीचे होगा एक ऊपर होगा, समझ में आ रहा है आपको। और यहाँ पे ये जो ए सी एल टू और ये ए सी एल टू ये आपके एक प्लेन पे होंगे, तो एक थ्री ऊपर होगा, चौथा आपका क्लोरीन नीचे होगा, और बाकी जो आपके यहाँ पे जो क्लोरीन है वो आपके जो सिक्स फाइव और सेवन एट ये आपके टेबल के ऊपर होंगे एल्यूमिनियम के साथ, समझ में आ रहा है। तो बेटा यहाँ पे जो बॉन्ड लेंथ होती है वो आपकी थर्ड और फोर्थ जो क्लोरीन अटैच है एल्यूमिनियम के साथ, वो बॉन्ड लेंथ बेटा आपकी बढ़ के कितनी हो जाती है, तो मैं बताना चाहूँगा बेटा इसकी जो बाई की बॉन्ड लेंथ हो जाती है आपकी around two twenty one P M, ठीक है, पाइकोमीटर। और यहाँ पे जो एक्स जो बॉन्ड लेंथ होगी वो बच्चों आपके लगभग मिलती है 200 के आसपास, two zero six P M, ठीक है, ये आपको वैल्यू मिलती है। तो मतलब बाई बॉन्ड लेंथ बच्चों क्या हो जाएगी आपकी एक्स से अधिक हो जाएगी। ये आपको समझ में आया। ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं, प्रीवियस ईयर के अंदर पूछे भी गए हैं, इसलिए आपको मैंने यहाँ पे बताना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। समझ में आया बेटा dimerization किस तरीके फॉर्म हो चुका है, क्लियर है सबको, कोई डाउट तो नहीं है इसमें, यहाँ तक आपको क्लियर पॉइंट सबको समझ में आ चुका है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे।
यहाँ पे से कुछ क्वेश्चन बेटा है, ये क्वेश्चंस आपको यहाँ पे इसके आंसर्स को टिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो इसमें ये आपके जो पाँच पॉइंट हैं, पांचों ही पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आपको ये ध्यान देना होता है, जैसे बच्चों आपके four chlorine and two aluminium are in one plane, कौन कौन से चेक करो, एक, एक दो, एक तीन और एक चार, ये चारों आपके सेम प्लेन में होंगे। उसके साथ ये दोनों एल्यूमिनियम, ये आपके, ये आपका जो पार्ट है ये आपके सेम प्लेन में होगा, ठीक है, जैसे टेबल के ऊपर रखे हैं। इसमें जो ब्रिजेस क्लोरीन है, एक तीसरे नंबर वाला और फोर्थ नंबर वाला, तो ये दो जो ब्रिजेस क्लोरीन है वो बेटा आउट ऑफ द प्लेन होंगे, एक ऊपर होगा एक नीचे होगा टेबल के। नेक्स्ट ये जो आपका हाइड्रेशन होगा वो हाइड्रेशन बच्चों क्या होगा, this is the S P three for the aluminium. क्यों, दो इलेक्ट्रॉन्स मिल गए ना इसे, तो बॉन्ड बन चुका है तो एस पी थ्री हो जाएगा एट होते ही। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों आपका फोर्थ है, क्यों इंपॉर्टेंट है, लिखा है बच्चों this is three centred four electron bond. Three centre बच्चों क्यों, एक एल्यूमिनियम यहाँ पे, दूसरा एल्यूमिनियम यहाँ पे, एक क्लोरीन बीच में, तीन सेंटर हुए कि नहीं हुए? आप यहाँ देखो एल्यूमिनियम क्लोरीन ये एल्यूमिनियम, ठीक है। तो ये तीन सेंटर बेटा हुए कि नहीं हुए, ये तीन सेंटर आपको देखेंगे, यस थ्री सेंटर। फोर इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या है, फोर का मतलब बच्चों ये है कि ये जो आपका क्लोरीन है वो क्या कर रहा है, ये क्लोरीन बच्चों दो इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसफर कर, कर, बेटा कर रहा है इस एल्यूमिनियम के साथ। देखो यहाँ से मूवमेंट कराएगा ना दो इलेक्ट्रॉन्स को, और यहाँ पे पहले से ही प्रेजेंट था, तो एक्चुअली बच्चों यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ था, एक आपको यहाँ पे सिग्मा से आपका ही प्रेजेंट था, ठीक है, this is only sigma bond, ठीक है, यहाँ पे एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड आपका डेवलप हो जाएगा। तो एक्चुअली बच्चों यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स आपका पार्टिसिपेट किए, तो आंसर बच्चों कितना होगा, फोर इलेक्ट्रॉन्स। तो आंसर बच्चों क्या है, three centred four electrons bond, और इसी को बेटा हम लोग बोलते हैं बनाना बॉन्ड, ठीक है। ये बनाना बॉन्ड, बनाना बॉन्ड का एक टाइप है बच्चों जो आपका है three centred four electrons bond यहाँ पे आपका फॉर्म। बेटा आपके आंसर समझ में आ गए यहाँ पे, क्लियर आंसर। चलो हम लोग बात करने वाले हैं कि, अ, HYDROLYSIS, ठीक है। नेक्स्ट आपका हेडिंग होगा HYDROLYSIS, ठीक है। HYDROLYSIS का मतलब बच्चों है addition of water molecules, addition of water, ठीक है, एच टू मॉलिक्यूल, ठीक है। देखो तो बच्चों आपके अगर मैं यहाँ पे बता पाऊँ तो आपका बी एफ थ्री हो गया, बी सी एल थ्री हो गया, बी बी आर थ्री हो गया, बी आई थ्री हो गया। अगर बेटा आप इस इन मॉलिक्यूल्स को अगर आप देख पा रहे होगे, ट्राई हैलाइड्स को अगर आप देख पा रहे होगे, तो सबसे अधिक सॉल्युबिलिटी किसकी होगी, तो मैं आपको बताता हूँ पहले। बी एफ थ्री जो बच्चों मॉलिक्यूल्स है इसकी बेटा सॉल्युबिलिटी बेटा पार्शियल सॉल्युबल, कैसे बच्चों मैं बात करता हूँ, जिसे पार्शियल सॉल्युबल मतलब पार्शियल HYDROLYSIS रहता है। बाकी B C L three, B B R three, B I three, ये बच्चों आपके कंप्लीटली सॉल्युबल, कंप्लीटली HYDROLYSIS बेटा इनका हो पाता है, ठीक है। लिख दो बेटा हंड्रेड परसेंट कंप्लीटली HYDROLYSIS, पहले समझो बच्चों पार्शियल का मतलब क्या होता है। पार्शियल HYDROLYSIS का मीन होता है out of 100 molecules only 80 are HYDROLYSIS, ठीक है। आपके 80 मॉलिक्यूल्स आपके बेटा, जैसे अगर मैं बात करूं बेटा हमारे पास 100 वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, जिसमें से बच्चों 80 वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों आपके हाइड्रोलाइज्ड हो चुके हैं, तो this is called partial HYDROLYSIS। अब बी एफ थ्री बच्चों ऐसा क्यों है, पार्शियल HYDROLYSIS क्यों करता है, what is the reason? Reason समझना है तो बेटा ध्यान देखना। यहाँ बच्चों आपको जो प्रॉपर दिख रहा है कि सर ये हमारा बी एफ थ्री रहा, इसको मैं अगर यहाँ पे समझा पाऊँ तो बच्चों ये आपका बोरोन है, इसके पास आपका 1 2 एंड आपका 3। आपको पता है ब्रोमीन आपका यहाँ पे बोरोन कैसा है, स्मॉल साइज का है, फ्लोरीन कैसा है, स्मॉल साइज का है। जब दोनों के दोनों स्मॉल साइज के हैं तो काफ़ी क्लोज होंगे कि नहीं होंगे, बिल्कुल सही। भाई बोरोन के अगर आप देख पाओगे ना कि सर ये रहा बोरोन, इसके पास में ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, बहुत क्लोज होंगे। इतनी क्लोजनेस होगी जिसकी वजह से यहाँ पे फ्लोरीन के पास जो प्रेजेंट भाई साहब तीन जो लोन पेयर्स होंगे ना, वो क्या करेंगे, वो एक ही काम करेंगे। क्या आपको ये समझ में अगर आता होगा कि जब भी HYDROLYSIS प्रोसेस होता है तो HYDROLYSIS प्रोसेस के अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स, वाटर मॉलिक्यूल्स अपने लोन पेयर्स को पहले ट्रेवल कराता है अगर उसके सामने वेकेंट ऑर्बिटल होगा तो। अगर सामने वाले मॉलिक्यूल्स के पास, सेंट्रल एलिमेंट के पास या साइड एटम के पास अगर आपकी फ्री ऑर्बिटल्स या फ्री वैकेंसी प्रेजेंट होगी, अगर उसके पास वेकेंट ऑर्बिटल्स प्रेजेंट होंगे तो लोन पेयर्स आपका मूव करेगा। तो HYDROLYSIS के अंदर कभी ऐसे मत कह देना कि सर एच प्लस आयन तोड़ दिया, ओ एच माइनस आयन तोड़ दिया, ये तो बचपन की कहानी थी, अभी थोड़ा चेंज हो चुका है। तो क्या करना होता है HYDROLYSIS में, सबसे पहले आपको जो वाटर मॉलिक्यूल्स के पास जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उसका लोन पेयर पहले ट्रेवल करेगा। अगर सामने वाले मॉलिक्यूल्स के सेंट्रल एटम के पास या साइड एटम के पास वेकेंट ऑर्बिटल होंगे तो वो वहां पे जाके आपका मूव कर जाएगा, ठीक है, और बॉन्ड फॉर्म करेगा, फिर एच प्लस बाहर निकल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज आ जाता है इसकी वजह से। अब समझना ध्यान से कि जैसे इसके सामने बच्चों वाटर मॉलिक्यूल्स इंट्रोड्यूस हुआ तो वाटर मॉलिक्यूल्स के आते ही कहानी वही होगी जो मैं बता रहा था, क्या कि इसके जो प्रेजेंट लोन पेयर्स हैं वो बजाना चाहेंगे बच्चों किधर, बोरोन के पास जो वेकेंट पी ऑर्बिटल है उसकी तरफ मूव करना चाहेंगे, टू पी की तरफ मूव करना चाहेंगे। लेकिन बच्चों मैंने बताया ये बहुत क्लोज क्लोज हैं, जब इतने क्लोज हैं तो इस लोन पेयर का और फ्लोरीन के लोन पेयर्स का रिपल्सन हो जाएगा, और रिपल्सन होते ही ये बेटा वहां पे मूव कर ही नहीं सकता है, तो नहीं मूव कर सकता है, मतलब HYDROLYSIS क्या हो सकता है, आसानी से नहीं हो पाएगा। कुछ हद तक आपका HYDROLYSIS हो पाता है, लेकिन पूरी तरीके से HYDROLYSIS क्यों नहीं हो रहा है, बिकॉज फ्लोरीन के जो लोन पेयर्स हैं उनके रिपल्सन आपके फील होंगे किसके साथ, जो ऑक्सीजन के लोन पेयर्स हैं उसके साथ। जब रिपल्सन काम करेगा तो आपका ये लोन पेयर्स अंदर मूव कर ही नहीं सकता है वेकेंट ऑर्बिटल के पास। भाई खाली घर तो है ना बोरोन के पास, लेकिन लोन पेयर्स नहीं जा रहा है। क्यों नहीं जा रहा है, बिकॉज फ्लोरीन रिपल्सन फील कराएगा इस लोन पेयर्स को। जब रिपल्सन हो जाएगा तो अंदर जा ही नहीं सकता है, बात खत्म हो गई है। तो प्रॉपर HYDROLYSIS ना होकर बेटा पार्शियल HYDROLYSIS हो जाता है, ठीक है।
यस, अब जब HYDROLYSIS हो गया तो प्रोसेस बच्चों क्या होगा कि भाई ये जो अगर आपका यहाँ पे लोन पेयर स्टेबल कर गया तो ऑक्सीजन के पास चार्ज कैसा, पॉजिटिव, बोरोन के पास चार्ज कैसा, निगेटिव। अब इस केस में बेटा आपका जो एच टी बेटा हाइड्रोजन ये आपका यहाँ पे बेटा अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेगा और एच प्लस में चेंज होगा। जैसे एच प्लस में चेंज तो एच प्लस यहाँ से फ्लोरीन यहाँ से, भाई बोरोन आपके जो बॉन्डिंग बेटा आपके मैक्सिमम थोड़ी ना बना सकता है, तो फ्लोरीन यहाँ से आपका अब बेटा एच प्लस यहाँ से, तो क्या एच एफ बाहर निकल जाएगा, तो कितने एच एफ, तीन एच एफ बाहर जाएंगे, तो थ्री एच एफ और बन जाएगा आपका ये बोरोन के पास एक ओ एच, दो ओ एच, तीन ओ एच। तो क्या बेटा लिख सकते हैं इसको हम H three B O three, boric acid आपका फॉर्म हो गया है, ठीक है। अब नीचे देखो बच्चों इसका प्रोसेस क्या है, B F three plus three water molecules, तो बच्चों यहाँ से बेटा तीन क्लोरीन है ना, तीन बार एच एफ बाहर जाएगा, तीन वाटर मॉलिक्यूल्स आपको चाहिए, तो क्या बनेगा H three B O three H F form हो जाएगा, थ्री एच एफ, ठीक है। ये तो मैंने बैलेंसिंग बाद में करी है, इस पर आप ध्यान मत दो अभी, ठीक। नेक्स्ट बच्चों यहाँ से क्या होगा, H three B O three further react with H F, ये ध्यान रखना है। H three B O three actually आपका यहाँ पे वीक एसिड होगा, ये बच्चों एच एफ से रिएक्शन कर जाएगा। तो एच एफ बच्चों क्या करेगा, आपको पता होना चाहिए कि एच एफ बच्चों क्या आपका यहाँ पे बोरोन के साथ बच्चों आपका कंपाउंड फॉर्म करने टेंडेंसी होल्ड करेगा। तो क्या बनाएगा फिर से, ये एच प्लस को तो रिलीज कर देगा भाई, यहाँ से एच प्लस तो रिलीज हो जाएगा ना, और यहाँ से बनाएगा बच्चों आपका बी एफ फोर माइनस और वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों H three B O three से बाहर निकल जाएंगे। फिर इसको आप बैलेंस कर लो तो बच्चों ऊपर फोर का मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पूरा का पूरा आपका दोनों रिएक्शंस बैलेंस हो चुकी हैं। अब इसको कैंसिल कर दो बच्चों, तो कैंसिल करने बच्चों क्या मिलेगा, यहाँ से आपको मिल जाएगा बेटा, अगर आप ऊपर फोर का मल्टीप्लाई करोगे तो ये फोर हो जाएगा, है ना, सब कुछ आपको, तो यहाँ पे फोर बी एफ थ्री मिल जाएगा और आपको थ्री वाटर मॉलिक्यूल्स आपको मिल जाएंगे, और इधर आपको H three B O three मिलेगा और थ्री आपको moles B F four minus मिल जाएगा और एच प्लस आपको बाहर जाएगा। समझ में आया? तो एग्जैक्टली ये रिएक्शन होती है। और बच्चों अगर यही मेंस की बात करूं तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, एडवांस की बात करूं तो भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। इस कंप्लीट रिएक्शन को आपको समझ में आपको बिल्कुल आना चाहिए कि सर यहाँ पे कंप्लीट HYDROLYSIS क्यों नहीं हो रहा है आपके बी एफ थ्री के अंदर। बाकी जो B S, B C L three है, बी बी आर थ्री है, बी आई थ्री है, तो बी आई थ्री का बेटा सबसे हाईएस्ट HYDROLYSIS होता है, उससे कम बी आर थ्री, सबसे कम होता है बच्चों बी एफ थ्री का। This is a process of order of HYDROLYSIS. समझ में आ गया सबको, क्लियर है? ओके, लोग बात करने वाले हैं B C L three, B B R three, B I three के बारे में, ठीक है। तो बी सी एल थ्री का बेटा HYDROLYSIS होगा तो कैसे बेटा, इसके पास प्रेजेंट है बेटा वही प्रोसेस, इसके पास है लोन पेयर्स, इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल है। अभी बेटा देखो ब्रोमीन, बेटा देखो तो बोरोन बच्चों कहाँ होगा यहाँ पे, क्लोरीन बच्चों कहाँ पे होंगे, बिगर साइज के, तो थोड़ा दूर दूर होंगे, इस तरीके से होगा। तो फिर इसको बच्चों मौका मिल जाएगा किसको बेटा, आपके ऑक्सीजन को जो वाटर मॉलिक्यूल्स का है वो आसानी से अपने लोन पेयर्स को यहाँ पे ट्रेवल करा देगा।
जैसे शिफ्ट करेगा तो बच्चों आपको पता है कि तीन सी एल हैं तो थ्री एच सी एल बाहर जाने वाले हैं। तो मैं थोड़ा प्रोसेस आपको बताता हूँ, ध्यान से देखो। ये बेटा आपका बोरोन हो गया, fluorine, now sorry this is chlorine, ठीक है, हम फ्लोरीन के बारे में बात कर रहे थे इसके पहले, this is chlorine and chlorine, ये आपका क्लोरीन, ठीक है। इसके पास ये वेकेंट ऑर्बिटल है, इसके सामने बच्चों यहाँ पे आपका oxygen, hydrogen, hydrogen, one lone pair two, ये बच्चों यहाँ से आपका शिफ्ट कर जाएगा। तो ये बेटा मॉलिक्यूल्स बच्चों क्या बन जाएगा, ये कुछ ऐसा बनेगा बोरोन के साथ one C L, two C L and three C L. इसके साथ बच्चों आपका जो वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों अटैच हुआ है वो ऐसे हो जाएगा, इसके पास चार्ज कैसा पॉजिटिव हो जाएगा ऑक्सीजन पे, यहाँ पे नेगेटिव। अब बेटा ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे पॉजिटिव अनस्टेबल, तो मतलब ये एच टी के बेटा हाइड्रोजन आपका यहाँ पे अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज कर देगा और ये एच प्लस की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। एच प्लस यहाँ से और सी एल यहाँ से, तो एच सी एल बाहर, तो फिर से वाटर मॉलिक्यूल्स आएगा तो फिर एक एच सी एल बाहर, फिर से वाटर आएगा तो फिर से एच सी एल बाहर, कितने S L, three H C L, और एक बोरोन के आसपास बच्चों तीन ओ एच आपके ज्वाइंट हो जाएंगे, तो क्या बना H three B O three. इसी सेम प्रोसेस में आपका बी बी आर थ्री के साथ तो H three B O three, three H B R, B I three के पास आपका तो H three B O three और आपके थ्री एच आई. तो keep in mind three water, three water, three water की रिक्वायरमेंट आपको हो गई। तो HYDROLYSIS आपको समझ में आ चुका है, क्लियर है। जो लेक्चर के अंदर हम लोग स्टडी करेंगे physical properties of boron family, right, और बच्चों chemical properties of boron family, और नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करेंगे compounds of boron and borax, boric and boric hydride, boric acid और आपका बोरेन, ठीक है। हालांकि अगर मैं आपको बताऊं तो फिजिकल प्रॉपर्टीज लगभग हम लोग कवर कर चुके हैं, ठीक है, फिर भी कुछ बची हुई तो उसको हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज भी बच्चों हम लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ से व्यू से हम लोग कवर कर चुके हैं, फिर भी कुछ बची हुई तो डिस्कस कर लेंगे। लेकिन नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बच्चों हम लोग फोकस करेंगे किस पे, बोरेक्स पे क्लियर करेंगे, बोरिक एसिड पे और आपके बोरेन पे, ठीक है। ये कैसे बनते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, सब कुछ, ठीक है। Thank you, thanks for watching.